मैं सजन कुमार, एजुकेशन डिपार्टमेंट हरियाणा से कक्षा ग्यारहवीं के विषय अर्थशास्त्र के साथ एक नए विषय के साथ उपस्थित हूँ। आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वह सांख्यिकीय विश्लेषण में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और वह विषय है सहसंबंध या को रिलेशन। सबसे पहले हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि सहसंबंध क्या है। सांख्यिकी के विश्लेषण में अब तक हमने जितनी भी विधियों का अध्ययन किया है वो सभी एक चर वाली है, परंतु वास्तविक जीवन में हम विभिन्न दो या दो से अधिक चरों में, श्रृंखलाओं में, वर्गों में या किसी भी तथ्यों में संबंध पाते हैं। इसलिए वास्तविक जीवन में दो या दो से अधिक श्रृंखलाओं में जो परस्पर संबंध पाया जाता है वो सहसंबंध कहलाता है। उदाहरण के लिए कीमत में परिवर्तन होने पर मांग में परिवर्तन होता है, यानी कि कीमत अगर बदलेगी, परिवर्तन होगा तो मांग में परिवर्तन होना। यहाँ पर कीमत और मांग में संबंध को दर्शाया गया है। उदाहरण के लिए कीमत में यदि वृद्धि हो जाए, उदाहरण हम लेते हैं प्याज का, अगर प्याज में कीमतों की वृद्धि हो जाती है तो प्याज की मांग कम हो जाएगी। ऐसा हम वास्तविक जीवन में और बहुत से उदाहरण भी देख सकते हैं, जैसे रोजगार में वृद्धि होने पर उत्पादन में वृद्धि होती है या मुद्रा की पूर्ति के बढ़ने पर कीमत स्तर भी बढ़ता है। दो या दो से अधिक सांख्यिकीय श्रृंखलाओं का एक साथ अध्ययन करना इसलिए आवश्यक हो जाता है क्योंकि दो चरों में संबंध पाया जाता है और ये हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं। सहसंबंध की परिभाषा में सहसंबंध सांख्यिकीय विधि या सांख्यिकीय तकनीक है जो विभिन्न चरों के मात्रात्मक संबंध की गणना करती है, यानी कि दो चरों के बीच में पाए जाने वाले मात्रात्मक संबंध को हम सहसंबंध कहते हैं। बोडिंगटन के अनुसार उन्होंने भी अपनी परिभाषा में बताया कि जब कभी भी दो या दो से अधिक किसी समूह में, किसी वर्ग में अथवा किसी श्रृंखला में एक निश्चित संबंध पाया जाए, यहाँ पर निश्चित संबंध का अर्थ यह है कि जो संबंध है वो अर्थपूर्ण होना चाहिए। यदि संबंध अर्थपूर्ण नहीं है तो हम उसे सहसंबंध नहीं कहेंगे। तो सहसंबंध की परिभाषा में दो चरों में संबंध होना आवश्यक है, परंतु यह संबंध अर्थपूर्ण होना चाहिए। इसके साथ हम ये भी ध्यान करेंगे कि जो संबंध है वो एक संयोग भी हो सकता है या हम ये कहें कि अर्थहीन संबंध भी हो सकता है। दो चरों के बीच में कोई भी संबंध जो है वो एक संयोग भी हो सकता है, जिसे हम उदाहरण से समझ सकते हैं कि पक्षी विहार से भ्रमणकारी पक्षियों का प्रस्थान और देश में विवाह समारोह का कम होना, इनमें किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं है, क्योंकि पक्षी विहार से भ्रमणकारी पक्षियों का प्रस्थान करना यह मौसम पर निर्भर करता है, क्योंकि अब ऐसा मौसम आ गया है कि उन्हें पुनः अपने मूल स्थान पर जाना है, जबकि देश में विवाह समारोह जो हैं ये सभी मुहूर्त पर निर्भर करते हैं। तो पक्षी विहार में से पक्षियों का प्रस्थान करना और इधर से विवाह के मुहूर्त का कम होना, ये एक संयोग है, ये एक इत्तेफाक है, इसलिए इनमें हम संबंध स्थापित नहीं कर सकते। इस प्रकार के जो संबंध होते हैं ये अर्थहीन होते हैं, क्योंकि दोनों चर एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते और इनसे किसी प्रकार का अर्थपूर्ण निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता। केवल और केवल वे ही संबंध जो है वो अर्थपूर्ण होते हैं जिनका अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकाला जा सके, यानी कि जिनका अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकाला जा सके, इस प्रकार के संबंध को सहसंबंध कहते हैं। सहसंबंध क्या मापता है? सहसंबंध दो चरों के बीच में किसी कारण और प्रभाव के संबंध के साथ या उसके बिना संबंध की कोटि और तीव्रता को मापता है। यानी कि दो चरों के बीच में जो संबंध पाया जाता है वो कारण और प्रभाव के साथ हो सकता है या कारण और प्रभाव के बिना भी हो सकता है, और इसके साथ संबंध की कोटि को मापता है। संबंध की कोटि से अभिप्राय है कि संबंध पूर्ण धनात्मक है, संबंध पूर्ण ऋणात्मक है, संबंध में उच्च, मध्यम या निम्न प्रकार का संबंध पाया जाता है अथवा नहीं। इस प्रकार से सहसंबंध दो श्रृंखलाओं के बीच में उसकी तीव्रता को मापता है। सहसंबंध के प्रकार में सबसे पहले हमारे सामने है धनात्मक और ऋणात्मक सहसंबंध। धनात्मक सहसंबंध जब दो चरों में परिवर्तन एक ही दिशा की ओर होता हो तो इस प्रकार के जो सहसंबंध होते हैं वो धनात्मक सहसंबंध कहलाते हैं। उदाहरण के लिए हम दो चर लें x और y, सपोज कीजिए कि x 10, 20, 30 और y भी 100, 150, 200, 250 बढ़ रहा है, यानी कि अगर x बढ़ रहा है और y भी बढ़े, या x कम हो रहा है और y भी कम हो, हो जाए, तो दोनों में आप देखेंगे कि दोनों चरों में जो परिवर्तन हो रहा है वो एक दूसरे में एक ही दिशा में हो रहा है। अगर x बढ़ रहा है और y भी बढ़ जाए, x बढ़ रहा है और y भी बढ़ जाए, या x जो है वो कम हो जाए और y भी कम हो जाए, तो इस प्रकार का जो सहसंबंध होता है उसे धनात्मक सहसंबंध कहते हैं। इसके साथ सहसंबंध ऋणात्मक सहसंबंध क्या होता है? ऋणात्मक सहसंबंध वह है जब दो चरों में परिवर्तन विपरीत दिशा में हो। यहाँ पर हम दो चर लेते हैं, एक x और एक y, यानी कि अगर x बढ़ता है, यदि x बढ़ता है और y कम हो जाए, या x कम हो जाए और y बढ़ जाए, तो इस प्रकार का जो संबंध है, यानी कि एक चर कम हो रहा है तो दूसरा बढ़ रहा है, एक चर बढ़ रहा है तो दूसरा कम हो रहा है, इस प्रकार का जो सहसंबंध पाया जाता है उस प्रकार के सहसंबंध को हम ऋणात्मक सहसंबंध कहते हैं। सहसंबंध के प्रकारों में आगे हमारे पास है समरेखीय और वक्ररेखीय सहसंबंध क्या है। समरेखीय सहसंबंध वह है जो दो चरों में स्थायी रूप से समान अनुपात में परिवर्तन होता है उसे मापता है, या जब केवल दो चरों में पाए जाने वाले संबंध को और उनमें पाए जाने वाला जो संबंध है वो समान अनुपात में बदलता हो, उसे समरेखीय सहसंबंध कहते हैं। यानी कि इस प्रकार का स्थायी अनुपात वाले आंकड़ों को अगर हम ग्राफ पेपर पर फैलाते हैं तो दोनों सीधी रेखाओं के रूप में बनेंगे। इस प्रकार के संबंध समरेखीय संबंध कहलाते हैं। इसके साथ है समरेखीय संबंध का उदाहरण हम यहाँ देख सकते हैं। आप यहाँ देख पाएंगे कि यहाँ पर x, x लिया गया है और यहाँ y लिया गया है। आप देख पाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दो, फिर ये चार, फिर ये आठ, फिर ये यहाँ पर छः, फिर आठ, फिर दस और फिर बारह और फिर चौदह। तो इस प्रकार आप देख पा रहे हैं कि यहाँ में दो दो का अंतर है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, यानी कि यहाँ पर पाँच पाँच का, यानी कि x में भी समान अनुपात में परिवर्तन हो रहा है और y में भी समान अनुपात में परिवर्तन हो रहा है। तो इस प्रकार का जो उदाहरण है ये हमारे सामने रेखीय सहसंबंध का उदाहरण है।
इसके बाद है वक्र रेखीय सहसंबंध क्या है। वक्र रेखीय सहसंबंध जिसमें दो चरों में परिवर्तन अस्थायी और असमान होता हो, उसे अरेखीय या वक्र रेखीय सहसंबंध कहा जाता है। उदाहरण के लिए हम देखेंगे कि यहाँ पर एक श्रृंखला दी गई है जिसमें x दो, चार, छः, आठ, दस, बारह और चौदह, लेकिन आप यहाँ देखेंगे तीन और सात, यहाँ तीन और सात यानी कि चार का अंतर है, फिर सात से बारह यहाँ पर पाँच का अंतर है, फिर बारह से अठारह ये छः, और इस तरीके से अंतर है वो अलग-अलग होता जा रहा है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो y में स्थिर अनुपात में वृद्धि नहीं हो रही है, इस प्रकार का जो संबंध है इसे अरेखीय या वक्रीय सहसंबंध हम कहते हैं, क्योंकि दोनों में से एक चर जो है वो असमान रूप से या अस्थायी रूप से बढ़ रहा है। सहसंबंध के प्रकार में सरल सहसंबंध, जब केवल दो चरों का अध्ययन किया जाए और इन दोनों चर में एक चर प्रधान हो, उसे सरल सहसंबंध कहते हैं। दोनों चर में से एक प्रधान हो अथवा एक स्वतंत्र और दूसरा चर जो है वो गौण हो या निर्भर, जैसे कि आय और व्यय, जैसे कि आय और व्यय। आय जो होती है यह हमारा एक स्वतंत्र चर है, जबकि आय पर जो है वो व्यय निर्भर करता है। यदि किसी व्यक्ति की आय ज़्यादा है तो उसका व्यय ज़्यादा होगा, आय कम है तो उसका व्यय कम होगा। यानी कि आय है वो हमारा एक स्वतंत्र चर है और व्यय जो है वो आय पर निर्भर करता है, यह हमारा निर्भर चर है। इन दोनों में यदि संबंध स्थापित किया जाए तो इस प्रकार का जो संबंध होगा उसे सरल सहसंबंध हम कहेंगे। इसके बाद हमारा सहसंबंध के प्रकार में अगला रूप है वो है बहुमुखी सहसंबंध क्या है। जब तीन या तीन से अधिक चरों के संबंधों का अध्ययन हम एक साथ करते हैं तो ऐसे संबंधों को बहुमुखी सहसंबंध कहते हैं। यानी कि जब केवल दो संबंध में दो चरों में संबंध स्थापित न करके हम दो से अधिक संबंध चरों में संबंध स्थापित करते हैं तो इस प्रकार का संबंध बहुमुखी संबंध कहलाता है। और इस प्रकार के जो संबंध होते हैं इनमें स्वतंत्र और निर्भर दोनों प्रकार के चरों को हम शामिल करके अध्ययन करते हैं। उदाहरण के लिए प्रति हेक्टेयर गेहूँ के उपज के संबंध में वर्षा, खाद, पानी आदि के प्रभावों को शामिल करते हुए हम यदि अध्ययन करें तो यह एक प्रकार से बहुमुखी सहसंबंध होगा, क्योंकि यहाँ पर हमने विभिन्न चर ले लिए, उपज, वर्षा, खाद और पानी, इन सभी का हम आपस में संबंध स्थापित करते हैं। इसके बाद है सहसंबंध का परिमाण। सहसंबंध के परिमाण में सबसे पहले हम ये देखेंगे कि पूर्ण सहसंबंध, पूर्ण सहसंबंध आगे दो भागों में बांटा जाता है, पूर्ण धनात्मक और पूर्ण ऋणात्मक। इसके बाद दूसरी परिमाण की स्थिति है या कोटि है, वो है सहसंबंध की अनुपस्थिति, यानी कि जब दो चरों में किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं पाया जाता, जिसकी डिटेल हम आगे करेंगे। इसी तरीके से सहसंबंध के सीमित परिमाण, जिसको हम उच्च, मध्यम और निम्न में आगे बांट देते हैं। सहसंबंध का परिमाण, सहसंबंध का परिमाण, पूर्ण सहसंबंध क्या है? जिसमें चर मानों में समान अनुपात में परिवर्तन होता हो, और यह दो प्रकार का होता है। सबसे पहला है पूर्ण धनात्मक, यानी कि जब समान अनुपात में परिवर्तन एक दिशा में हो तो ऐसी स्थिति में सहसंबंध गुणांक प्लस एक होता है। जैसा कि हमने यहाँ पर पीछे उदाहरण लिया था समरेखीय सहसंबंध, जिसमें समान अनुपात में परिवर्तन होता है तो उसे पूर्ण धनात्मक कहते हैं। इसी तरीके से पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध, जो कि पूर्ण धनात्मक का बिल्कुल विपरीत है, यानी कि जब समान अनुपात में परिवर्तन विपरीत दिशा में होता हो, यानी कि समान अनुपात में परिवर्तन होना, यह पूर्ण सहसंबंध कहलाता है। और यदि दोनों चरों में समान अनुपात में परिवर्तन हो तो यह पूर्ण धनात्मक, और यदि दोनों चरों में से एक चर भी कम हो रहा हो और दूसरा चर बढ़ रहा हो, लेकिन वो भी समान अनुपात में बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, तो उसे पूर्ण ऋणात्मक हम कहेंगे, जिसे कि हम माइनस एक के द्वारा डिनोट करेंगे।
इसके बाद है सहसंबंध परिणाम की अनुपस्थिति। जब दो चरों में या दो श्रृंखलाओं में किसी भी प्रकार का कोई भी संबंध नहीं पाया जाता तो ऐसी स्थिति में सहसंबंध की अनुपस्थिति होती है। यानी कि एक में होने वाले परिवर्तन का दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं पड़े तो उन श्रृंखलाओं या चरों में सहसंबंध का अभाव पाया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि केरल में आम पकने का क्या कारण है। दूसरा उदाहरण हमारा यानी कि दूसरा चर है कि इराक में रसायन हथियार पाए गए। तो देखिए, केरल में आम पकने का क्या कारण है और इराक में रासायनिक हथियार पाए गए, इन दोनों बातों में कोई भी संबंध नहीं है। यहाँ पर सहसंबंध जो है वो जीरो होगा और इनमें किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं है। सहसंबंध के परिमाण का सीमित होना, जैसे सीमित परिमाण वो होते हैं जब सहसंबंध की अनुपस्थिति में और पूर्ण सहसंबंध, जो पूर्ण सहसंबंध है और सहसंबंध की अनुपस्थिति, इन दोनों के बीच की जो स्थिति होती है उसे सहसंबंध के सीमित परिमाण कहते हैं। वास्तविक जीवन में आर्थिक, व्यावसायिक तथा सामाजिक क्षेत्रों में अधिकतर सीमित परिमाण में ही सहसंबंध पाया जाता है, जिसका गुणांक जीरो से अधिक तथा एक से कम होता है। सीमित सहसंबंध जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, उच्च सहसंबंध, निम्न और मध्यम। सबसे पहला हमारे सामने है उच्च। जब दो श्रृंखलाओं के सहसंबंध की मात्रा काफ़ी हो तो इस प्रकार का सहसंबंध जो है वो उच्च होता है और इसे 0.75 और 1 के बीच में स्थापित करते हैं। इसके बाद है मध्यम। निम्न सहसंबंध की मात्रा न तो बहुत अधिक हो और न ही बहुत कम हो, यानी कि ऐसा संबंध जब दो चरों में पाए जाने वाला संबंध न तो बहुत अधिक है और न ही बहुत कम, तो इस प्रकार का सहसंबंध मध्यम सहसंबंध कहलाता है और इसे हम 0.25 तथा 0.75 के बीच में स्थापित करते हैं। तीसरा जो है वो है निम्न सहसंबंध। निम्न सहसंबंध यानी कि जब दो श्रृंखलाओं में सहसंबंध की मात्रा काफ़ी कम हो तो इस प्रकार का सहसंबंध निम्न सहसंबंध कहलाएगा और इसे हम ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव के बीच में स्थापित करते हैं। तो इस प्रकार से वास्तविक जीवन में जो हम सहसंबंध का परिमाण देखते हैं वो इन उच्च, मध्यम और निम्न में अधिकतर पाया जाता है। सहसंबंध के परिमाण से संबंधित ये तालिका है जो हमें बताती है, क्योंकि जो अब तक हमने किए थे पूर्ण, उच्च, मध्यम और निम्न, ये सभी धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होते हैं। पूर्ण धनात्मक की वैल्यू क्या है? प्लस एक, पूर्ण धनात्मक की वैल्यू प्लस एक और पूर्ण ऋणात्मक की वैल्यू है वो माइनस एक होती है। इसी तरीके से उच्च जो है वो 0.75 और प्लस एक के बीच स्थापित होता है और उच्च ऋणात्मक जो होगा वो होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव और माइनस एक के बीच। इसी तरीके से मध्यम जो होगा वो प्लस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और प्लस ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव के बीच, और इसी तरीके से मध्यम ऋणात्मक जो होगा वो होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव के बीच। निम्न परिमाण जो होगा वो ज़ीरो और प्लस टू पॉइंट फाइव के बीच में होगा। ऋणात्मक में यह ज़ीरो और माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव के बीच में होगा। और यदि किसी श्रृंखलाओं में कोई संबंध नहीं पाया जाता तो उस समय यह ज़ीरो संबंध होगा, यानी कि हम जो कोटि निर्धारित करेंगे संबंध की वो ज़ीरो होगी। इसके बाद हम जो करेंगे वो है सहसंबंध की विधियाँ क्या है। सहसंबंध की विधियाँ दो है, एक है प्रकीर्ण आरेख विधि, दूसरी हम कार्ल पीर्सन का सहसंबंध गुणांक विधि। इस अध्याय में, इस चैप्टर में हम केवल प्रकीर्ण आरेख विधि का अध्ययन करेंगे। जब दो श्रृंखलाओं में परस्पर सहसंबंध की दिशा और मात्रा का अनुमान हम चित्र के द्वारा लगाने का प्रयत्न करते हैं तो उसे चित्रों को हम प्रकीर्ण आरेख कहते हैं। यानी कि जब दो चरों में संबंध स्थापित करने का प्रयास करें और वो भी ग्राफ या चित्र के माध्यम से, तो उसे प्रकीर्ण आरेख विधि कहते हैं। और ग्राफ पेपर जब हम इनको दर्शाएंगे तो एक्स अक्ष पर स्वतंत्र चरों को लेंगे, जबकि वाई चर पर हम आश्रित चरों को दर्शाएंगे। यानी कि अगर आय और व्यय को हम ले रहे हैं तो एक्स अक्ष पर हम आय लेंगे और वाई अक्ष पर हम व्यय को दर्शाएंगे, क्योंकि व्यय जो है वो एक आश्रित चर है, निर्भर चर है, जबकि आय जो है वो एक स्वतंत्र चर है।
ग्राफ पेपर पर अंकित किए गए विभिन्न बिंदु जितने एक दूसरे के निकट होंगे उतना ही सहसंबंध अधिक होगा। यानी कि जब हम दो श्रृंखलाओं को ग्राफ पेपर पर दिखाएंगे, उनको बिंदुओं से डिनोट करेंगे और ये बिंदु यदि पास-पास में हैं तो इसका अर्थ यह होगा कि दो श्रृंखलाओं में जो दो चर हमने ले रखी हैं उनमें सहसंबंध अधिक है। और यदि ये बिंदु जितने दूर होंगे या दूर-दूर स्थापित होते हैं तो हम ये अनुमान लगाएंगे कि जो सहसंबंध की मात्रा है वो उतनी ही कम होगी। इसे हम निम्न चित्रों से भी समझ सकते हैं। सबसे पहला हमारे पास है प्रकीर्ण आर्क विधि के तहत परफेक्ट पॉजिटिव क्या है, जिसको हम प्लस एक के द्वारा डिनोट करते हैं। आप जब दो श्रृंखलाएं लेंगे या दो श्रृंखलाओं के दो चरों को हम डिनोट करेंगे और वो इस तरीके से बिंदु स्थापित होती है कि ये पूरी एक रेखा सी बनती है, यानी कि आप ओ से ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी कि ओ हो गया आपका लेफ्ट साइड, यानी कि आप लेफ्ट साइड से ऊपर राइट साइड की, ये राइट साइड हो जाएगा हमारा, ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड, यानी कि जब हम लेफ्ट से नीचे से ऊपर राइट की तरफ जा रहे हैं तो इस प्रकार का जो आरेख बनेगा या ग्राफ पर इस तरीके से जो बिंदु दर्शाए जाएंगे ये हमारे पूर्ण धनात्मक संबंध को स्थापित करते हैं, दर्शाएंगे। इसके विपरीत यदि हम लेफ्ट साइड ऊपर से, लेफ्ट साइड ऊपर से राइट साइड के नीचे की तरफ आ रहे हैं और बिंदुएं जो दर्शायित हो रही हैं दो चरों में वो बिल्कुल एक सीधी रेखा की तरह हो रही हैं, तो उसे पूर्ण ऋणात्मक कहेंगे, जो कि माइनस एक द्वारा डिनोट किया जाएगा। तो यदि पूर्ण धनात्मक है तो नीचे से ऊपर की तरफ, और यदि पूर्ण ऋणात्मक है तो बाएं ऊपर से नीचे दाईं ओर एक रेखा के रूप में बिंदु निश्चित किए जाएंगे। इसके बाद अगर हम कोई दो श्रृंखला लेते हैं, जब दो श्रृंखलाओं को लेने के पश्चात ये विभिन्न आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक जो लाइन दिखाई दे रही है, इस लाइन के कुछ बिंदु लाइन से नीचे हों और कुछ बिंदु लाइन्स के ऊपर हों, और ये बिंदु भी जो स्थापित हो रहे हैं ये इस रेखा के आसपास ही स्थापित हो रहे हों, और आप देख पा रहे हैं इन बिंदुओं का जो चलन है या जो दिशा है वो नीचे लेफ़्ट साइड से ऊपर राइट साइड की तरफ जा रही हैं। तो इस प्रकार का जो संबंध होगा, इस चित्र से जो बिंदुओं को देखने से हम सहसंबंध निर्धारित करेंगे, यह धनात्मक सहसंबंध होगा। इसी तरीके से दूसरे चित्र में आप देखिए, यदि हम लेफ़्ट साइड में ऊपर से नीचे की तरफ बिंदु आ रहे हैं और ये बिंदु बिल्कुल एक सीधी रेखा में न होकर के अगर हम एक सीधी रेखा हम लाइन लगा दें तो उसके कुछ बिंदु उसके ऊपर और कुछ बिंदु उसके नीचे आते हों, तो इस तरीके का जो संबंध होगा वो ऋणात्मक संबंध होगा, क्योंकि ये पूरी एक बिंदु ये सभी एक रेखा नहीं बनाते, वरना तो यहाँ पर ये पूरी तरीके से ऋणात्मक हो जाता। तो इस प्रकार से हम पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों प्रकीर्ण आरेख विधि के द्वारा दर्शा सकते हैं। परंतु यदि कोई भी दो श्रृंखला है, जो दो श्रृंखलाओं को जब हम उसको ग्राफ पेपर पर दर्शाते हैं और विभिन्न बिंदु जो हमारे वो इस प्रकार से आते हैं कि पूरी तरीके से बिखरे हुए हैं, ये हमें नहीं पता लग रहा इन सभी बिंदुओं से कि ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं या फिर ये नीचे की तरफ आ रहे हैं। तो इस प्रकार के जो बिंदु होते हैं ग्राफ पेपर पर, इनमें हम यह निश्चित नहीं कर सकते कि ये ऊपर की तरफ आ रहे हैं, जा रहे हैं या नीचे की तरफ आ रहे हैं। तो इनमें किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं पाया जाता, क्योंकि हम इनमें संबंध स्थापित नहीं कर पाते। प्रकीर्ण आरेख विधि के गुण क्या-क्या हैं? सबसे पहला गुण है कि यह सरल है। विक्षेप चित्र सहसंबंध की प्रवृत्ति को प्रकट करने का सरल और आकर्षक तरीका है। दूसरा, सहसंबंध के बारे में तुरंत जानकारी प्राप्त हो जाती है। यदि आपके सामने ग्राफ पेपर पर कुछ बिंदुओं को निश्चित कर दिया जाए तो मात्र देखने से आप बता सकते हैं कि इनमें संबंध धनात्मक है, पूर्ण धनात्मक है, ऋणात्मक है अथवा पूर्ण ऋणात्मक, या इनमें से कोई संबंध नहीं पाया जा सकता। इसी तरीके से हम प्रकीर्ण आरेख द्वारा सहसंबंध के धनात्मक या ऋणात्मक का ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि इनको मात्र देखने से ही हम ऋणात्मक और धनात्मक में हम डिसाइड कर देते हैं कि यह ग्राफ ऋणात्मक को शो करता है और यह ग्राफ जो है वो धनात्मक को शो करता है।
इसी तरीके से प्रकीर्ण आरेख के कुछ अवगुण भी हैं, दोष हैं, वो हैं कि इससे सहसंबंध के परिमाण के बारे में कोई निश्चित जानकारी प्राप्त नहीं होती, क्योंकि इससे यह नहीं पता चलता कि इनमें जो संबंध पाया जाता है वो उच्च श्रेणी का है अथवा निम्न श्रेणी का। इसमें सहसंबंध की मात्रा का केवल अनुमान लगा सकते हैं, हम निश्चित रूप से एक कोटि को निर्धारित नहीं कर सकते। और तीसरा जो दोष है, इस विधि द्वारा सहसंबंध का संख्यात्मक माप संभव नहीं है। केवल यह संख्यात्मक बदलाव, केवल यह संख्यात्मक बदलाव का गुणात्मक भाव है। प्रकीर्ण आरेख विधि का हम एक एग्जाम्पल यहाँ पर ले सकते हैं। प्रकीर्ण आरेख विधि में आप देखेंगे कि यहाँ पर 180 और पैंसठ, फिर यहाँ पर आप देख पाएंगे कि 150 से चौवन, फिर एक सौ अट्ठावन और पचपन। जब हम इन सबको जब हम इन सबको बिंदुओं से डिनोट करेंगे तो हम पाएंगे कि यहाँ पर कि इस प्रकार से हम यहाँ पर पाएंगे कि ये जो विभिन्न बिंदु हैं जो स्थापित हुए हैं, जो विभिन्न बिंदु स्थापित होंगे और इन बिंदुओं को देखने से हम ये अनुमान लगाएंगे कि ये बिंदु जो हैं ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये सभी बिंदु एक रेखा में नहीं है इसलिए ये पूर्ण धनात्मक नहीं है, परंतु ये सीमित धनात्मक संबंध में पाए जाते हैं। तो यानी कि जो ये श्रृंखला है यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो हाइट और वेट इन दोनों में सीमित धनात्मक संबंध पाया जाता है। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जिनका आपको अभ्यास करना है वो है सहसंबंध से क्या अभिप्राय है, सहसंबंध के प्रकारों का वर्णन करें, धनात्मक तथा ऋणात्मक सहसंबंध में अंतर स्पष्ट करें, समरेखीय और वक्ररेखीय सहसंबंध में अंतर स्पष्ट करें, प्रकीर्ण आरेख विधि से क्या अभिप्राय है, इसके गुण व अवगुण लिखें।